गुड मॉर्डिं एरीवन, क्लास नाइन्थ के हिंदी बिसाय में आपका हार्डिक स्वागत है आईए चलते हैं हम अपने बिसाय हिंदी के इसपर्स और संचैन के बुस्तकों की ओर जहां पर आज हम संचैन के कुछ गद्य बचे हुए पाठों पर चर्चा करेंगे पिछले विडियो में हम लोगों ने इसपर्स के काप्द्य खंड और इसपर्स पाठ पुस्तक के गद्य खंड पर चर्चा कर चुके हैं तो आज हम चलते हैं अपने पाठ करम के अनुसार जो हमारा सत्र टू टर्म टू के सिलेवरस के अनुसार है जिसमें संचैन के कुल चार पाठ लागू हैं जिसमें गिल्लू के अलामा इसमिर्ती सिराम सर्मा का उसके बाद हामित खांग और एक चौथा चेप्टर है दिये जलू टे इस प्रकार टर्म टू के सिलेवरस में कुल संचैन के चार पाठों का उरण किया गया इसमें पाठ करम में निर्धारित है तो आए इन चार पाठों में से हम पहले पाठ गिल्लू पर चर्चा करें चुकि पाठ करम एक बार हम लोगों ने समाप्त कर लिया है तो पाठ पुस्तर में निर्धारित प्रश्ण और उत्तर सब्द और अर्ज पर हमने चर्चा कर लेती तो आज हम सबी लोग इसे पाठ पे पुल्रा बृत्ती में चर्चा करेंगे पाठ है हमारा पहला पाठ का नाम है गिल्लू जो महादेवी बर्मा जी की उतना है महादेवी बर्मा की रचना गिल्लू पे कुछ अत्रीक्त हम प्रश्ण उत्तरों पे चर्चा करने जा रहे हैं तो आईए उस्वागत से आप लोग का चलते हैं हम सबसे पहले कुछ लाउंग प्रश्ण पे जिसे हम डिबंधात्मक प्रश्ण के नाम से जानते हैं आईए चर्चा करते हैं पहले अपने प्रश्ण में पहला प्रश्ण है चुकि सबसे पहले प्रश्ण का उत्तर देने के पहले एक बार हम सबसे पहले गिल्लू के गध्यांस के सारांस पर चर्चा करते हैं जिसमें आप भली प्रकार से जानते हैं कि महादेवी बर्मा एक प्रकितर प्रेमी और जियों पर दया रखने वाली प्रेवित्व की महिला रही जिन्होंने अपने घर में ही कुत्ते बिल्ली आदी बहुत से जियों से प्रेम करते हुए उन्हें पाल रखा था इस प्रकार महादेवी बर्मा का सुभाव प्रतेग जियों के प्रती निरंतर उदारता पूर रहा सहयोग पूर रहा इस प्रकार इस गिल्लू पाठ में लेकिका महादेवी बर्मा ने अपने जीवन में एक छोटे से जीव जिसका नाम गिल्लू था जो एक वास्तों में गिलरी था उसके प्रती अपने प्रेम उसके प्रती अपने लगाव उसके प्रती अपने मनोभाव का वरड़ मरे ही सुच्मरूप से किया है यह उनके जीवन के एक स्वयम की अनुभूती स्वयम का अनुभू रहा जिसे महादेवी बर्मा ने इसे कहानी के माध्यम से लोगों तक पहुचाने का प्रयास किया है जहां लेक्या ने ये बताने का प्रयास किया है कि प्रते एक जीव एक दूसरे के प्रती भावरात्मक और मानवी ब्यवहार रगता है अगर दूसरे ब्यक्ति के द्वारा वैसा ही बेवहार उसे प्राप्त होता है तो निश्चे ही वग मानोतापुड बेवहार करने के प्रती विवस होता है इसमें दिखाया महादी वर्माने की एक छोटा सा जीव गिल्लू के जीवन के प्रते एक छड में महादेवी वर्मा का समावेश रहा उनके प्रती उसका प्रेम रहा इस पकार महादेवी वर्मा ने प्रानम्व किया है कि यह जो ही जो ही का ब्रिच्छ है महादेवी वर्मा के आगन में एक जो ही का ब्रिच्छ लगा हुआ था जिस पर बहुत से पक्षी आकर बैठते थे एक दिन की घटना के बारे में महादेवी बर्मा ने कहाने के प्रानम्ध में ही कहा कि एक दिन कौव की चचाहाट को देखकर मुझे कुछ जीयों के अनिष्ट होने की आसनका महसूस हुई जब मैं बाहर आकर के आगन में देखा तो जहाँ पर गमले रखे हुए थे वहाँ एक छोटा सा जीव गमले के आन में छिपा हुआ घायल दिखाई दिया जो कौव के चोच से घायल हो गया था वह जीव कोई और नहीं बल्कि एक छोटा सा गिलहरी का बच्चा था मादवी बर्मा ने बताया कि उसे कौव के चोच से घायल होता हुआ हुआ देखकर मैंने उसे बचाने का प्रयास किया मलवन पट्टी करने के बाद उसका जीवन बचा तब से वह मेरे पास ही रहने लगा इस प्रकार पर ते एक दिन महादवी बर्मा का उसकी किये जाने वाले कारणामे और उसके द्वारख किये जाने वाले किया कलाब में बेतीत होता था इस प्रकार मानुईता में महादवी बर्मा के साथ निरंतल लगा रहा और अंत में जब उसकी मृत्य हुई तो महादेवी बर्मा को तिरिक कष्ट और दुख हुआ उस दुख का वर्ण भी नोंने इसमें किया है तो आईए चलते हैं निवन्दात्मक कुछ अतरिक्त अपने पाठ़ पुस्कक के अलामा अतरिक्त प्रश्टों पे जो परिच्छा की दिष्टी से महत्पूर हैं तो आईए चलता हैं पहले परश्ट में जिसमें महादेवी बर्मा के उस परिस्थिती और गिल्लू के प्रति उनकी संवेदन सीलता का ओवरण मिलता है पहले प्रश्म में चलते हैं पहला प्रश्म है हमारा गिल्लू लेकिका को गिल्लू लेकिका को किस परिस्ति में मिला था? किसे परिस्तिती में मिला था? लेकिका ने उसका उपचार किस सम्मेदन सीलता के साथ किया? लेकिका ने उसका उपचार किस सम्मेदन सीलता? किस सम्मेदन सीलता से किया? हम एक बार पाठ का अध्यन कर चुके हैं आपको याद आ रहा होगा जब गिल्लू कवे के चोच से अतिदिक धायर हो चुका था पहले आप क्वेस्चन को राइट करिए प्रश्ण है गिल्लू लेकिका को किस परिश्थिती में वो कौन सी परिश्थिती थी? किस परिश्थिती में मिला था और लेकिका ने उसका उपचार किस सम्मेदन सीलता से किया? लेकिका ने उसका उपचार किस सम्मेदन सीलता के साथ या माने कौन से मानमी ब्योहार को ध्यान में रखकर लिखका ने उसका उप्चार किया कैसे किया तो आई ये चर्चा करते हैं कहानी में जैसा कि आप जानते हैं लिखका के प्रती गिल्लू का सुभाव संबेदन सीर रहा लिखका को जब यह मानू पड़ा की कवे के चोच से गिल्लू जो गिल्हरी का छोटा सा बच्चा था आते थी घायर हो चुका है तो उसे बचाने का लिखका के द्वारा प्रयास किया गया जहां लिखका ने उसे अपने घर में लाकर उसके घाव को भरने के लिए मलहम पट्टिया दिखिया चुकि गिल्लू अभी बहुत छोटा था वह सोयम से कुछ खापी नहीं सकता था जिस कारण लिखका ने उसे कुछ दूद और जलकी बूदें रूई के माध्यम से उसके मूँ में डालने का प्रयास किया कापी परिस्रम करने के बाद लिखका के द्वारा कुछ जलकी और दूद की बूदें गिल्लू के मूँ में जा सकी इस प्रकार धिरे धिरे उसका सरीर स्वस्त हुआ और वह चलने प्रने योगी हुआ उसके बाद निरंतर गिल्लू का सुभाव लिक्का के प्रति सम्मेदन सीर रहा लिक्का प्रदिक उससे प्रेम करने लगी चुकी जीव से अपना एकार्टर सड़ होता है लेका ने उसके सुभाव और उसके कारियों से अपने आपको लगाव हुआ लगाव के रूप में समझा तो आईए देखते हैं कहानी क्या हुई थी उस पे हम चर्चा करते हैं गिल्लू लेका के किस लेका को किस परिष्टिती में मिला लेका ने उसका उपचार किस संबेदन सिल्टा के साथ किया एक दिन सवेरे एक दिन सवेरे लेका को तहलते समय लेका को तहलते समय गिलहरी का एक छोटा सा बच्चा गिलहरी का एक छोटा सा बच्चा निस्चेज की अउस्था में निस्चेज की अवस्था में अवस्था में निस्चेज की अवस्था में इतना हो गया आगे देखते हैं इतना राइट कर लीजिए जल्दी करिए निस्चेज की अवस्था में अवस्था में आमन में रखे गमले के पास गमले के पास मिला जिस्चेज की अवस्था में जिस्चेज की अवस्था में अपनी चोच से मार कर अक्यदिक घायर कर दिया का अक्यदिक घायर कर दिया था आगे चलते हैं यह इरच कर दे नीचे के लाई सबकी हो गई ठीक चली आगे चलते हैं लिखकाने लिखकाने उसकी दसा को देखकर देखकर उसके जीवन की रच्छा है तू रच्छा है तू उसे उठा कर वहाँ से उसे वहाँ से उठा कर अपने घर के अंदर ले आई ले आई ले आई और रुई के तौरा उसके घाव को उसके घाव को पोच कर साफ किया पोच कर साफ किया पोच कर साफ किया कि इतना राइट करिए पोच कर साफ किया हो गया सब ड्राइट करिए जल्दी हो गया चलिए आगे चलते है तक तक जिसका बाकी है वाया नीचे से करता है उसके घाव को पोच कर साफ किया उसके घाव पर पेंसिली दवा लगाया लगाया और उसको भूख लगी होगी लगी होगी लगी होगी लगी होगी एसा मानकर एसा मानकर रूई के रूई की पतली बाती बनाकर उसे दूध में नीचे बला होगे सबका इरेज करें चलिए उसे दूध में भीगो कर उसे दूध में भीगो कर गिल्लू के मुख में दालने का प्रयास किया दालने का प्रयास किया किंतू कही बार यह प्रयास और सफर रहाब क्योंकि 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 दूध यार जल दूध यार जल की बूदें गिल्लू के छोटे मुझ से गिल्लू के छोटे छोटे मुख में न जाकर न जाकर इतना हो गया इरेज करें इधर इधर उधर भर जाया करती थी इतना है इतना है इतना है इतना है कही बार के प्रियास के बार प्रियास के बार यह पारी सम्होवा इरेज करते इसको सम्होवा और दूद गिल्लू के मुख में जासकाद इस प्रकार इस प्रकार तीन दिन तक लेखिकाले गिल्लू की दवा आदी द्वारा द्वारा सेवा की और तीसरे दिन दिन से गिल्लू के हालत में हालत में काफी सुधार होसा हुआ दिखने लगा लगा इस प्रकार लेखिकाने इस प्रकार अपने अपने सबे या रिष्टेदार के समान समान लेखिकाने गिल्लू की गिल्लू की देख भाल की गिल्लू की देख भाल की इसको आप राइड कर लीजिए राइड करिए जन्दी दिवन्दात्म प्रस्ट में हम पहले प्रस्ट पर चल्चा कर चुके हैं कल हम अगले वीडियो में बचे हुए कुछ अतरिक्त नए अन्य पूछे जाने वाले पुराने बोर्ड के प्रस्टों पर चल्चा करेंगे तो आईए चलते हैं आज के लिए इतना ही कल हम अगले जिवन्दात्मक प्रस्ट पर इसी पार्ट पर चल्चा करेंगे तब तक के लिए धन्यवाद आपका दिन सुभो